इस वीडियो में आगे बड़े उससे पहले अगर आपका डिवाइस ColorOS 13 सपोर्ट करता है या फिर नहीं करता है आप जान सकते हो वीडियो के नीचे मैंने लिंक दे दी है उस लिंक पे जाना है आपको और चेक कर लेना है कि आपका फोन सपोर्टेड है ColorOS 13 या फिर नहीं है त तो चाइना में कुछ फीचर्स लीक हुए है कुछ मीडिया की थूरू तो उस फीचर को मैं शियर करने वाला हूँ और कौन से डिवाइस को यह अपडेट मिले उसके बार में भी डिसकस करने वाले है बाइदे वे गाईज यहाँ पे जो फीचर से यह लीक किया गया है करते हैं तो यहां पर को सबसे पहले देखने को मिलिगए एक पोश्ट चाइना की तरफ से यहां पर लिखा हुए ओपो फाइंड ओपो फाइंड ऐक्स फाइव प्रो और वन प्लस टैन प्रो को को लाइद फाटीन का सपोर्ट देखने को मिल रहा है अभी कि टाइम को जैसे कि आपको पता होगा चाइना के अंदर ColorWars अभी चल रहा है उप्पो के डिवाइस के अंदर भी और उसके साथ ये साथ में OnePlus के डिवाइस के साथ भी वर कर रहा है तो ये कुछ इंटरफेस है ColorWars 13 का आप देख लो एक फोन मैनेजर है जहां पर आपको देखने को मिल रहा है कुछ इस तरीके का इंटरफेस उसके लावा ये भी फोन मैनेजर का स्कूर देखने को मिल रहा है और आगे बड़े तो ये है एक फाइल मैनेजर जिसके अंदर आपवी चीज़ें लेकर देखने को मिलें और फीचर सीट आपकोर देखने को मिल सकते हैं यहां पर एक Snkim चुछिक आपको ये क्लियुका। तो जी है आप फोल्डर के अंदर आप बहुत सारे application को add कर पाओगे उसके size को बड़ा या फिर छोटा भी कर पाओगे N37 में आप उपर से folder के application में पहले क्या होता था हमें folder के अंदर जाना पड़ता उसके बाद application को open करना होता था पर ColorOS 13 के बाद आप उपर से ही इसको बड़ क्लिक करोगे तो folder के अंदर के सारे application को आप open कर पाओगे उपर से ही आपको folder के अंदर जाने की जूरूत नहीं है और यह 100% confirm एक screenshot है जो की ColorOS 13 के लिए है और अभी जैसे कि मैं आपको बता दिये बीटा इस्टेज जुलाई से सुरू हो जाएगा चाइने पब्लिक यूजर्स के लिए उसके बाद अगस्त से official version मिलना ही स्टार्ट हो जाएगा चाइने के अंदर उसके बाद हमारे इंडिय के अंदर यह आपको देखने को मिलेगा एर के अंड तक देखने को मिल जाएगा बाकि जो भी बीटा वर्जन चलना यह सिर्फ प्राइवेट यूजर्स के लिए है जो भी मतलब इस कंपनी के अंदर काम करें ColorOS के लिए और जो बीटा अपडेट पब्लिक लिए आएगा व और भी फीचर देखने को मिले जो हमारे काम के हो बाकि इंटरफेस मुझे बहुत अच्छा लागा आप बताना आपको कैसे लगे सारी फीचर्स और अपडेट सो अपने मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एंड चैनल को सब्स्राइब गूरना भी विलकुल मत भूलन त्कैनल के जो हमारे के लिए हमारे